यहाँ पे हम बात करेंगे नई मॉडल बोलेरो के बारे में। सबसे पहले कलर की हम बात करेंगे, पहली आपको मिल जाती है डायमंड व्हाइट, दूसरी आपको मिलती है डी साइड सिल्वर और तीसरी आपको मिलती है लेक साइड ब्राउन। गाड़ी के बदलाव की हम बात करेंगे, सामने आपको देखने को मिलेगा महिंद्रा का नया लोगो, वही ग्रिल आपको देखने को मिल जाती है बोल्ड लुक में। बेहतरीन आपको हाई प्रोजेक्टर वाले लाइट इसमें ऑफर की जा रही है हेलोजन के साथ। टॉप मॉडल में आपको फॉग लाइट देखने को मिलेगी, ग्रिल आपको मिल जाती है काफी शानदार मैशी लुक में। फ्रंट में आपको डुअल वाइपर दी जा रही है, बड़ी आपको मिल जाती है विंडशील्ड। गाड़ी के साइड में आपको डीकल्स यहाँ पर देखने को मिलती है। एड ब्लू आपको देखने को मिल जाती है टैंक, अगली साइड आपको मिल जाती है फ्यूल की। बेहतरीन आपको फुट रेस्ट इसमें देखने को मिलेगी। इंडिकेटर यहाँ पर माउंट किए गए हैं। बेसिक डोर हैंडल आपको मिलेगी। बॉडी कलर के आपको मिलेंगे O R V M, M Hawk के ब्रांडिंग आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको बोलेरो के थ्री डी एम्बलम के साथ वेरिएंट की जानकारी मिल जाएगी। गाड़ी के रियर प्रोफाइल की हम बात करेंगे, बेहतरीन लुक आपको देखने को मिलती है रियर की। स्पेयर टायर यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा महिंद्रा का नया लोगो, साथ ही आपको बोलेरो यहाँ पर लिखा गया है। बल्ब वाले टेल लाइट आपको इसमें देखने को मिलेगी। फुट रेस्ट आपको मिलते हैं रियर में भी। पीछे के डोर ओपन करने के लिए आपको यहाँ पर हैंडल मिल जाती है। तो आपको दोस्तों ऐसी कुछ गाड़ी यहाँ पर देखने को मिलती है चारों तरफ से, जैसे कि आप देख रहे हैं। आपको बोलेरो की वही लुक को बरकरार रखा गया है शानदार इसकी लेजेंड डिजाइन के साथ। नई आपको देखने को मिली गाड़ी के फ्रंट और रियर प्रोफाइल नए लोगों के साथ। गाड़ी के इंटीरियर की हम बात करेंगे, यहाँ पर भी आपको स्टीयरिंग पर देखने को मिलता है महिंद्रा का नया लोगो। डार्क कलर में आपको स्टीयरिंग ऑफर की जाती है। साथ ही आपको मिलते हैं दोस्तों फुल डिजिटल कंसोल, जिसमें आप दोस्तों डिजिटल आरपीएम के साथ देख पाएंगे स्पीडोमीटर की जानकारी। यहाँ पर आपको वुडन फिनिश देखने को मिलती है। डैशबोर्ड आपको डुअल टोन में देखने को मिलेगा। म्यूजिक सिस्टम आपको यहाँ पर मिलेगी। एसी के कंट्रोल आपको मिल जाते हैं। 12 वोल्ट की आपको यहाँ पर सॉकेट देखने को मिलेगी। ये है दोस्तों मैनुअल ट्रांसमिशन की गियर नॉब। यहाँ पर आपको पैडल देखने को मिल जाती है एक्सीलेटर, ब्रेक और क्लच की। डोर लॉक करने के कंट्रोल आप देख सकते हैं। तो आपको सामने से ऐसी डैशबोर्ड देखने को मिलती है बोलेरो की। ये गाड़ी है सेवन सीटर। सेकंड रो में आपको डेडिकेटेड थ्री सीट दी जा रही है। इसके थर्ड रो में आपको सिंगल सीट ऑफर की जाती है सिंगल पर्सन के लिए। यहाँ पर भी आपको दोस्तों कंट्रोल देखने को मिल जाती है गाड़ी की लॉकिंग वाली, और आपको पीछे भी वाइपर यहाँ पर दिए जा रहे हैं। तो आपको ऐसी कुछ शानदार देखने को मिल जाती है नए बोलेरो की इंटीरियर। इसके कैबिन की हम बात करेंगे, बड़ी और काफी स्पेसिस आपको दोस्तों केबिन देखने को मिल जाती है mahindra bolero की। इस सेवन सीटर गाड़ी में आपको देखने को मिलता है सोलह पॉइंट सात के एम पी एल तक की माइलेज, और इसे आप केवल ले पाएंगे मैनुअल ट्रांसमिशन में। इसके सेफ्टी की हम बात करेंगे, एबीएस आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही आपको मिल जाते हैं ड्राइवर और को ड्राइवर के लिए air bag, reverse parking sensor आपको मिलेगी, सीट बेल्ट की वार्निंग है। साथ ही आपको दोस्तों मिल जाती है को ड्राइवर ऑक्यूपेशन डिटेक्शन सिस्टम। और इसके टॉप मॉडल में दोस्तों आपको सारे लॉकिंग सिस्टम और सारे Feature आपको देखने को मिल जाती है, जैसे कि सेंट्रल लॉकिंग भी। इसमें आपको मिलता है चौदह सौ तिरानवे सीसी का एम हॉक सेवेंटी फाइव का B S six engine. Maximum power यहाँ पर देती है फिफ्टी फाइव पॉइंट नाइन किलोवाट की छत्तीस सौ आरपीएम पर। टॉर्क जनरेट करती है दो सौ दस न्यूटन मीटर की सोलह सौ से लेकर बाईस सौ आरपीएम के बीच में। सिंगल प्लेट ड्राई टाइप आपको क्लच का ऑप्शन इसमें देखने को मिलेगा। सामने आपको दोस्तों मिलते हैं आईएफएस वाली कॉइल स्प्रिंग, और पीछे आपको दोस्तों मिल जाते हैं पत्ती वाले काफी मजबूत स्प्रिंग। डिस्क ब्रेक सामने मिलेंगे, पीछे आपको मिलेंगे ड्रम ब्रेक। गाड़ी की लंबाई आपको मिलती है तीन हजार नौ सौ पंचानवे मिलीमीटर की, चौड़ाई है सत्रह सौ पैंतालीस एम एम की, हाइट आपको अठारह सौ अस्सी एम एम की देखने को मिलती है। व्हील बेस आपको मिलती है दो हजार छह सौ अस्सी एम एम की। इसे केवल आप ले पाएंगे डीजल में।
फ्यूल टैंक आपको मिल जाती है साठ लीटर की। अभी महिंद्रा की बोलेरो में हमें तीन वेरिएंट ऑफ़र की जाती है। पहली है बी फोर तो बोलेरो बी फोर सबसे बेस्ट मॉडल है, जिसकी एक शोरूम कीमत है नौ लाख तिरपन हज़ार। ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी दस लाख सत्तासी हज़ार रुपए से लेकर ग्यारह लाख दस हज़ार रुपए के अंदर ही। वहीं बोलेरो बी सिक्स की हम बात करेंगे, इसकी एक शोरूम कीमत है नौ लाख निन्यानवे हज़ार। ऑन रोड कीमत आपको पड़ेगी ग्यारह लाख चालीस हज़ार रुपए से लेकर ग्यारह लाख साठ हज़ार रुपए के अंदर ही। वहीं बोलेरो की सबसे टॉप मॉडल है बी सिक्स ओ यानी कि बी सिक्स ऑप्शनल इसकी एक शोरूम कीमत है दस लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ। आरटीओ रोड टैक्स इंश्योरेंस के चार्ज को शामिल करने के बाद ऑन रोड कीमत है बारह लाख चार हज़ार रुपए से लेकर बारह लाख छब्बीस हज़ार रुपए के अंदर ही। अगर आप दोस्तों यहाँ पर लेना चाहते हैं बोलेरो के सबसे top model B six optional और अगर आप करते हैं चार लाख रुपए तक की डाउन पेमेंट तो आपको लोन अप्लाई करना पड़ेगा आठ लाख चार हज़ार रुपए का। नौ परसेंट अगर रहेगी फाइनेंस कंपनी की रेट ऑफ़ इंटरेस्ट यानी कि ब्याज दर तो अगर आप पाँच साल समय चुनते हैं किस्त भरने के लिए तो आपके पाँच साल के लिए मंथली किस्त यहाँ पर बनेगी सोलह हज़ार छह सौ रुपए की। अगर आप छह साल समय चुनते हैं मंथली किस्त आपकी बनेगी चौदह हज़ार चार सौ रुपए की। सात साल की हम बात करेंगे बारह हज़ार नौ सौ रुपए आपकी मंथली किस्त यहाँ पर बन रही है। तो ये थी बोलेरो को लेकर अपडेट। दोस्तों, आपको पता चल गया होगा बोलेरो की दोस्तों जो नई वाली वेरिएंट है, क्या आपको बदलाव देखने को मिली है, इंटीरियर एक्सटीरियर कैसी है, साथ ही दोस्तों हमने जाना है कीमत के साथ वेरिएंट क्या है। ऐसे ही वीडियो सभी गाड़ी के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल को। और आगे हम बात करेंगे सभी वेरिएंट की लोन कीमत और ईएमआई क्या है। वीडियो को शेयर करिएगा, comment करिएगा। यहाँ तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।